तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मेरा नाम है साहस और आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे channel the Zoological Hub में। आज जिस जानवर के बारे में हम बात करने जा रहे हैं उसे कहते हैं Rhinoceros. Rhinoceros को कई जगहों में राइनो और हिंदी में गेंडे के नाम से भी जाना जाता है। ट्वेंटियथ सेंचुरी की शुरुआत में इस दुनिया में कुल पाँच लाख Rhinoceros थे, पर फिर 1970 में वो घटकर सेवेंटी थाउजेंड पर आ गए और अब इस दुनिया में बस ट्वेंटी सेवन थाउजेंड राइनोस बचे हैं, जिनमें पाँच स्पीशीज़ शामिल हैं। तो चलिए Rhinoceros की सबसे बड़ी स्पीशीज़ से शुरू करते हैं, जिनमें सबसे पहले आते हैं हमारे वाइट Rhinoceros. Rhinoceros की सारी स्पीशीज़ में वाइट Rhinoceros साइज़ में सबसे बड़े होते हैं। इनकी पॉपुलेशन भी बाकी राइनो स्पीशीज़ से काफ़ी ज़्यादा है। इस दुनिया में अभी सत्रह हज़ार से लेकर उन्नीस हज़ार के बीच वाइट Rhinoceros हैं। वाइट Rhinoceros पाए जाते हैं अफ्रीका के कुछ देशों में, जिनमें शामिल है साउथ अफ्रीका, नामीबिया, जिम्बाब्वे और केन्या। अब बढ़ते हैं हमारी दूसरी स्पीशीज़ की तरफ, जिसका नाम है ब्लैक Rhinoceros. ब्लैक Rhinoceros बाकी राइनोस से काफ़ी एग्रेसिव होते हैं। अगर इन्हें कोई चीज़ इनके लिए या अपनी फैमिली के लिए डेंजरस लगती है तो ये सोचते नहीं हैं, सीधा हमला करते हैं। ब्लैक Rhinoceros की पॉपुलेशन 5300 से लेके 5600 के बीच है। ज़्यादातर Rhinoceros की स्पीशीज़ की तरह ही इनका भी शिकार किया जाता है इनके सींगों की वजह से। ज़्यादातर जानवर नेशनल पार्क्स और रिजर्व्स के बाहर ज़िंदा नहीं रह पाते ड्यू टू पोचर्स, जो कि इनका शिकार करते हैं। इसलिए ही नेशनल पार्क्स और रिजर्व को बनाया जाता है, जो कि इनकी पॉपुलेशन को बढ़ाने में मदद करते हैं और इनको पोचर से बचाते हैं। ब्लैक Rhinoceros भी वाइट Rhinoceros के साथ अफ्रीका में ही पाए जाते हैं और वो भी केन्या, नामीबिया, साउथ अफ्रीका और जिम्बाब्वे जैसे देशों में उनके साथ ही। अब बढ़ते हैं हमारी अगली Rhinoceros स्पीशीज़ की तरफ, जिसका नाम है जावान Rhinoceros. जावान Rhinoceros दुनिया में सबसे ज़्यादा एंडेंजर्ड Rhinoceros हैं। अभी इस दुनिया में बस 74 जावान Rhinoceros बाकी हैं। इन्हें लेसर वन हॉर्न Rhinoceros के नाम से भी कहा जाता है, क्योंकि ये एकदम अपने रिलेटिव वन हॉर्न Rhinoceros जैसे दिखते हैं, पर साइज़ में थोड़े छोटे होते हैं। पहले ये Rhinoceros पाए जाते थे इंडोनेशिया, इंडिया, नेपाल और म्यांमार जैसे देशों में, पर अब ये बस इंडोनेशिया के जावा आइलैंड्स में पाए जाते हैं। अब बारी आती है हमारी लिस्ट के सबसे छोटे Rhinoceros की, जिसका नाम है सुमाट्रन Rhinoceros. बाकी राइनोस से देखने में काफ़ी अलग दिखते हैं, यहाँ तक कि तो मेरे को ये किसी राइनो जैसा लगता भी नहीं है। इनका बॉडी कलर बाकी राइनोस से काफ़ी अलग होता है और इन्हें हेयरी राइनो भी कहा जाता है, क्योंकि इनकी बॉडी पे काफ़ी सारे बाल होते हैं।
ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीशीज़ है क्योंकि अभी इस दुनिया में 80 से भी कम सुमाट्रन Rhinoceros बाकी हैं। सुमाट्रन Rhinoceros एक हाईली एंडेंजर्ड स्पीशीज़ है। जैसे कि मैंने कहा कि ये 80 से भी कम बचे हैं। ये सिर्फ पाए जाते हैं इंडोनेशिया के सुमात्रा और बोर्नियो आइलैंड्स में। तो अब बात करते हैं हमारी लिस्ट के आखिरी और सबसे ज़्यादा यूनिक Rhinoceros के बारे में, जिसे कहा जाता है वन हॉर्न Rhinoceros या फिर Indian Rhinoceros. Indian Rhinoceros पहले पाए जाते थे नॉर्थ इंडिया से लेके म्यांमार तक, पर इनका शिकार होने के कारण अब ये पाए जाते हैं सिर्फ नेपाल, भूटान, नॉर्थ ईस्ट इंडिया और म्यांमार में। अभी इस दुनिया में कुल 3500 Indian Rhinoceros हैं। इन्हें वन हॉर्न Rhinoceros इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनके पास बस एक ही सींग होता है। Indian Rhinoceros अपने दिन के 16 घंटे सिर्फ खाने और पीने में बिताते हैं। और आपको क्या लगता है ये इतना ज़्यादा खा पी के एक्सरसाइज करेंगे, दौड़े भागेंगे? पर ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये खाने पीने के बाद आठ घंटे के लिए सोने चले जाते हैं। काफ़ी आलसी जानवर होते हैं ये। Indian Rhinoceros 45 साल तक जीते हैं। एक male well grown Indian Rhinoceros का वज़न होता है 2200 किलो। वहीं अगर हम बात करें फीमेल्स की तो उनका वज़न होता है 1800 किलो। पर इतना आलसी होने के बाद भी ये अपने जैवलिन्स को लेके काफ़ी प्रोटेक्टिव रहते हैं और ये उन्हें किसी भी तरह के थ्रेट से बचाते हैं। खैर यही सब था आज की वीडियो के लिए। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे एक लाइक they दीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पे भी सेट कर दीजिएगा। Until then good bye.